कि नमस्कार सातियों जीत क्लासेज के यूटूब ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है आज हम राजस्तान पुलिस से समधित एक विसेश टोपिक पढ़ेंगे जो आपके पाठ्ये करम में दे रखा है जिसका नाम है आपके लोक नीती ठीके तो सुरू करता है लोक नीती लोक के लिया सताग्यों के मतलब है जो सरकार नीती या बनाती है उसे हुँ क्या कहता है लोक नीती इसका सामानी अर्थ यह है तो इसके अधार पर अपन कह सकतें है कि लोक नीती क्या है तो इसको अपन कहेंगे जनता के कल्यान हे तू या जन कल्यान हे तू जनता के कल्यान हे तू सरकार द्वारा सरकार द्वारा बनाई गई सरकार द्वारा बनाई गई नीती क्या कहला थी आपके लोक नीती अब इसके बाद में और बात करें तो लोक नीती लोक नीती सरकार द्वारा सरकार द्वारा नीर्मित योजनाव तथा नीतियों या नियमों से है जिसका उद्देश ये जिसका उद्देश ये जन कल्यान है कहने का मतलब है जनता के विकास के लिए या जनता के लिए सरकार जो नहीं नहीं योजनाई बनाती है नहीं नीतिया बनाती है या नियम नियम बनाती है उन सभी नियमों को पन क्या कहते हैं लोकनीति कहते हैं तो यह तो इसका सामानी अर्थ हो गया और एक यहां पर प्रस्द्द्र आपको ध्यान रखना है लोकनीति का उद्देशिय यनि लोक नीति का उद्देशिय क्या है तो लोक नीति की उद्देशिय की बात करें उद्देशिय या स्वरूप की प्रकर्ति कैसी है तो लोक नीति का उद्देशिय आपके जन कल्याद जन कल्यान यह आपन कह सकते हैं लोक कल्यान लोक कल्यान कहने का मतलब है कि यह जनता के कल्यान के लिए ही बनाई जाती है इसलिए अपनी से लोक नीती कहते हैं तो यह बात आपको विशेश तोर से याद रखनी है लोक नीती का उद्देशिय या स्वरूप क्या है आपके जन कल्यान होता है, तो अराम से ये लोक नीतिय समझ मा जाएगी आपको यह जन्ता के कल्यान ये तु सरकार जो भी निया नीतिय बनाती है वो सभी लोक नीति के अंदर सामिल होते हैं, अब आगे बढ़ते हैं कि लोक नीति का विकास कैसे हुआ, तो इसको लोकनीती का विकास लोकनीती का विकास अब विकास की बात करें कि लोकनीती आई कैसे तो सबसे पहले अपन बात करें कि हावड विश्व विद्याले के अंदर अमेरिका के अंदर इस्तित है हावड विश्व विद्याले वहाँ पर 1937 में लोकपसाशन के विशय में लोकनीति को सामिल किया गया तो सर्व प्रफम अपन बात करें तो लोकनीति को सर्व प्रफम आवड विश्व विद्याले ने 1937 में आवर्ड विश्व विद्याले ने 1937 में लोग प्रसासन के पाथिय करम में लोग नीती को सामिल किया यनि सबसे पहले अपन लोग नीती की बात करें तो लोग नीती को हावर्ड विश्व विद्याले ने लोग प्रसासन के पाथिय करम में इसको सामिल किया यह है इसके विकास का पहला चरण अब आगे बढ़ते हैं कि लोग नीती की मानक पुस्तक लोकनेती की प्रथम मानक पुष्टक लोकनेती की प्रथम मानक पुष्टक मानक पुष्टक लोकनेती की मानक पुष्टक का नाम है आपके दो पॉलिशी लोक नीती की प्रथम पुस्तक का नाम है आपके प्रथम मानक पुस्तक का नाम है अब इस पुस्तक के पुस्तक के रचनाकार यह नहीं लेखक के दीजिए अपन इस पुस्तक के लेखक की बात करें इस पुस्तक के लेखक है आपके इस पुस्तक के आपके लेखक है तो यह बात आपको याद रखनी है कि लोगनीती की प्रथम मानक पुस्तक किसको माना जाता है या कौन सी है तो द पॉलिसी साइंस और इसके रचियता है आपके डेनियर, लर्नर और लास वैन तो यह है आपके लोगनीती के विकास का चरण इसके बाद में आगे बढ़ते हैं इसके विकास की बात करें तो लोग प्रसासन के लोग प्रसासन के पंचम चरण में लोग प्रसासन के पंचम चरण में जो 1971 में चला था लोग प्रसासन के पंचम चरण में लोक नीती पर विशेश बल दिया गया लोक नीती पर विशेश बल दिया गया लोक नीती पर विशेश बल दिया गया यह इस पर सबसे ज़्यादा बल लोक प्रसासन के विकास के कौन से चरण में दिया गया तो यह आपको याद रखना है पाँचवे चरण में तो यह हो जाता है आपके लोकनीती का विकास यह आगे से आगे विकास इसका कैसे हुआ तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि लोकनीती का सरो प्रतम किस विश्व विद्याले ने अपने पाथे करम में सामिल किया तो वो आपको याद रखना है Harvard विस्वी दिया ले फिर इसके बाद में याद रखना है लोक नीती की प्रतम मानक पुस्तक कौन सी है तो वो है आपके the policy science और इसके लेख कौन से है डेनियल लर्नर वर लास्वेल ये पुस्तक कहीं बार पूछी जा चुकी है तो इसको भी आप नीती यह आपन कह सकते हैं के लाइसी की बात ले लेते हैं लाइसी की अपन कोई policy लेते हैं तो policy लेते समय अपन एजेंट से सारी जानकारी आसिल करते हैं कभी policy में क्या सिस्टम है तो सारी जानकारी सीखते हैं क्भी क्या-क्या फाइदा है क्या-क्या नुक्तान है त मतलब होता सीखना सीखने वाला तो उस पॉलिसी को अपन सीखते हैं समझते हैं उसके बाद में अगर पॉलिसी अच्छी है पॉलिसी अच्छी है या वैल है तो अपन उसको क्या कर लेते हैं पॉलिसी को करवा लेते हैं तो इसको थोड़ा से इंट से जोड़ देना सबसे पह को आपको विशेश तोर से याद रखना और कुस्तक का नाम भी याद रखना फिर लोक नीती के कौन से लोक नीती को लोग प्रसाशन विशे के कौन से चरण में इस पर सर्वादिक बल दिया गया तो वो है आपके पांच वाचरण तो ये बाते आपको लोक नीती के विकास मे आपको ध्यान रखनी है, चलो, बढ़ते आगे, अब है आपके लोकनीती की परिभास आए, लोकनीती की परिभास आए, तो अब परिभास आए, तीन चार है, तो आपको मेन एक दो परिभास आपको याद रखनी है, कहीं एक्जाम में पूछ ले, तो आपको याद रखना है, तो सबसे पहले आपको परीबासा याद रखनी है चार्ल्स मेरियम की चार्ल्स मेरियम नामक एक विद्वान था इन्होंने परीबासा दी की सरकार की सरकार की गतिवीद्या ही सरकार की गतिवीद्या ही लोक नीती है सरकार की गतिवीद्या ही लोक नीती है यनि सरकार जो भी कारिय करती है वो सब क्या है आपके लोक नीती है ये परीबासा आपके लोक नीती के बारे में किस ने दीती चार्ल्स मेरियम ने ठीक है तो यह थोड़ी famous परिवासा है करी बार exam में पीछे पूछी जा चुकी है तो इसको भी आपको याद रखना है कि सरकार की गतिवीद्या ही लोक नीती है अब आजे बात करें एक विद्वान वेते आपके Thomas Thomas जे डाई Thomas जे डाई की बात करें तो इन्होंने परिवासा दीती आपके लोक नीती के बारे में कि सरकार के सरकार के वे निर्णे जो लोक नीती के सम्मंद में किया किया जाए किया किया जाए कैसे किया जाए कहा किया जाए कब किया जाए किया जाए इन सभी के बारे में निर्णे इन सभी के बारे में निर्णे लेना या न लेना लोक नीती कहलाता है तो यह परीबास आपके किस ने दीती और अपन वैसे भी पढ़ चुक है कि सरकार के वे सभी निर्णे या नीतिया क्या कहलाती है लोक नीति तो अब लोक नीति कैसे लागू की जाए कब लागू की जाए कहां पर लागू की जाए तो इन सब के बारे में सरकार द्वारा निर्णे लेना ही क्या है लोक नीति और य याद रखना है Thomas J die है तो इसका थोड़ा sequence इससे बैठा लगना आपको याद रह जाएगी ठीके तो ये दो परिवासा हैं आपको ध्यान में रखनी ऐसे तो तीन चार परिवासा हैं लेकिन याद नहीं रख पाएंगे इसलिए मैं रूप से यही सबसे ज़्यादा पुछी ज लोक नीती का निर्मान लोक नीती का निर्मान कैसे किया जाए किस इस्तर पर किया जाता है तो इसमें आपको याद रखना है लोक नीती का निर्मान दो इस्तर पर आपके किया जाता है एक तो आपको याद रखना है सरकारी इस्तर पर सरकारी इस्तर पर और एक हो जाएगा आपके गैर सरकारी इस्तर पर गैर सरकारी इस्तर पर तो यहाँ पर लोग नीती का निर्मान दो इस्तर पर किया जा सकता है एक तो आपके सरकारी इस्तर पर और एक हो जाएगा गेर सरकारी इस्तर पर अब यहां से थोड़ा सा ध्यान रखना है कि सरकारी इस्तर पर कौन सी लोक निती कहलाईगी और गेर सरकारी इस्तर पर कौन सी कहलाईगी तो यहां पर आप सरकारी इस्तर पर कह सकते है व्यवस्ता पिका व्यवस्ता पिका या संसद द्वारा संसद द्वारा निर्मित जो नीतिया होती है नियम होती है वो क्या कहलाती है कैसी आपके लोक नीति या कैसी इस्तर की कहलाएगी सरकारी इस्तर की यह होता आपके कैंदरी इस्तर पर इन्हीं संसद या कैंद्रिय व्यवस्तापिका या विदाईका कोई भी नीती या नियम बनाती है तो वो आपके कैसी कहलाएगी लोक नीती, सरकारी इस्तर की लोक नीती कहलाएगी अब अपन राज्ये की बात करें, तो राज्ये की व्यवस्तापिका राज्य की व्यवस्ता पिका कह दीजिए, विदाईका कह दीजिए, एक ही बात है, राज्य की व्यवस्ता पिका या विदाईका, जो आपके क्या कहलाती है, विदान मंडल, विदान मंडल, तो राज्य की व्यवस्ता पिका या विदान मंडल द्वारा बनाई गई लोक निति या वो भी आये गिया आपके सरकारिस्तर पर ये किस इस्तर पर मनती है आपके राजी इस्तर पर ठीके फिर आपके आजाएगा कर दो आज तो जैसे अपन कहेंगे राजनेतिक रूप से राजनेतिक सरकार की बात करें जैसे किस समय किस राजनेतिक दल की सरकार है और जिस दल की सरकार होती है उनके जो कार्यपालिका के सदस्य होते हैं जैसे कैंद्रिय कार्यपालिका में आपके राष्टपती सामिल होता है प्रदान मंत्री कैंद्रिय मंत्री परिशत फिर आपके उपराष्टपती, मा नियाईवादी ये सब सामिल होते हैं तो इनके द्वारा जो नीतिया बनाई जाती है वो भी आपके किस इस्तर पर कहलाएगी सरकार इस्तर की लोक नीति कहलाएगी तो ये अइस्ता है इसलिए अपन इसको कहते हैं क्योंकि 5 साल के बाद में इनका कारेकाल समापत हो जाता है तब ये अपने पद से कारिय नहीं करेंगे तो इनके इस्तान पर नई सरकार आ जाती है नई कारेपालिका का गठन हो जाता है इसलिए इसे अपन अइस्ता ही कारेपालिका कहते हैं लेकिन जब ये सरकार में रहती है बनाई गई लोकनीती जिसमें आपके आएगा नौकरसा या नौकरसाही के माध्यम से नौकरसाही का मतलब आपके जीतने भी जो सची वगरा है या आपके हर विबाग के अंदर सची होते हैं सरकारी करमचारी होते हैं तो सरकारी करमचारियों द्वारा जो लोकनीती या जनता कलियान की जो मसी बनाए जाती आपके किस इस्तर की लोक नीथीा यह यह सरकारीकारी नौकरी पैशा लोग induce तो इनका कारिकाल अपके सिल्वा निवरुद्ती के बाद ही समग होता है इसलिを इनको सरकार राजनेतिGroup से जो सरकार होती वह स सरकार नहीं कह सकते तो इन द्वारा इनके द्वारा जो लोक नीतिया बनाई जाती है वो आपके किस परकार की लोक नीतिया कहला है कि सरकारी स्तर की तो यहां से प्रसन आपके आ सकता है और आया हुआ भी है पहले कि सरकारी स्तर पर लोक नीति का निर्मान कौन-कौन कर सकता है तो आपके नामकरम हो जाएंगे फिर आगे बढ़ते हैं गेर सरकार इस्तर की बात करें गेर सरकार इस्तर पर कौन-कौन सी लोक नितिया कहलाएगी तो दबाव समु द्वारा दबाव समु द्वारा बनाई गई लोक निति यह आपन कह सकते हैं राजनेतिक डलों द्वारा राजनेतिक डलों द्वारा बनाई गई लोक नीती और अपन कह सकते हैं नागरीकों द्वारा नागरीकों को द्वारा बनाई गई गई लोक नीती आपके क्या कहलाएगी गेरिस्तर की लोक नीती जैसे अपन कह सकते हैं कि दबाव समु आपके सरकार के अंदर कुछ अलग लोग होते हैं जो सरकार में सामिल नहीं होते हैं फिर भी वो अपनी तरफ से कोई योजना बनाते हैं तो वो जाता आपके दबाव समू फिर राजनेतिक दल जो सरकार में नहीं है और वो अपनी कुछ नीतिया बनाते हैं जंता के कल्यान के लिए तो ऐसी नीतिया आपको उसको सरकारी नहीं कह सकते हुआ, यह गैर सरकारी इस-तर की लोकनिती कहला एगी फिर नाग्रिक भी बना सकते हैं, जैसे किसी समाज़ विसेज के अंदर कोई अंदविश्वास चल रहा है, या कोई कूरुती चल रही है, तो समाज के लोग अपने समाज के अंदर उस कूरूती को मिटाने के लिए कुछ निश्चित नियम बनाते गभी अगर इसका उलंगन करेंगे तो आपको जुर्माना लगाया जाएगा या दंड दिया जाएगा या समाज से बैस करत कर दिया जाएगा तो ऐसी लोक निती आपके नागरिकों द्वारा बनाई जाती है लेकिन ये किस इस्तर की कहलाएगी गैर सरकारी इस्तर की लोक निती का दरजा हम इसे देंगे तो ये लोक निती का निर्मान दो इस्तर पर किया जा सकता है सरकार इस्तर पर और गेर सरकार इस्तर पर और ज्यादा तर प्रस्न आपके यहां से मिलता है कि लोक नीती का निर्मान सरकार इस्तर पर कहां कहां किया जा सकता है अब बढ़ते हैं इसके बाद में आगे कि लोक नीती के चरण लोक नीती के चरण यनि लोक नीती का निर्मान किस तरीके से होता किन किन चर्णों से गुजर कर होता है तो सबसे पहले आपको याद रखना है सबसे पहले लोक नीती का आपके निर्मान होगा यनि कोई योजना बनाई जाएगी नीती दरातल पर बनाई जाएगी तो उसे कहेंगे अपन लोक नीती का निर्मान, प्रथम चरण है आपके ये लोक नीती का सबसे पहले लोक नीती का निर्मान किया जाएगा फिर नंबर दो पर आपको याद रखना है लोक नीती का किर्यानवयन किरियानवन का मतलब केवल नियम बनाने से कुछ नहीं होगा उसको दरातल पर लागू करना होगा तो किरियानवन किरियानवन लोक नीती का किरियानवन फिर किरियानवन के बाद में इसका तीसरा चरण है आपके विसलेशन लोक नीती का लागू करने के बाद में लोक नीती का विसलेशन विसलेशन यह आपन कह सकते हैं मुल्यांकन यह लोक नीती का आपके तीसरा चरण होता है कहने का मतलब है सबसे पहले कोई योजना या नीती बनाई जाएगी फिर उसका धरातल पर किर्यानवन किया जाएगा फिर उसका फीडबेक लिया जाएगा कि जनता के कितना फाइदा पहुंचा या नहीं पहुंचा है तो वलस्ट में उसका विसलेशन या मुल्यानकन किया जाता है कि योजना सफल रही या नही रही कितने लोगों को फाइदा मिला तो ये बात हो जाएगी आपके लोकनीती के चरण में यहां से भी पूछा जा सकता है कि लोकनीती का कौन सा चरण नहीं है निम्न में से तो आपको याद रखना है सबसे पहले लोकनीती का निर्मान होगा फिर उसके बाद में उसका किर्यानवन किया जाएगा फिर उसे बाद में विशलेशन या मुल्यांकन किया जाता है फिर आगे बढ़ते हैं अब लोकनीती बन गई है योजना बन गई है तो उसको लागू कैसे की जाए तो किर्यानवेन की दारी इसकी होती है तो बात करते हैं लोकनीती का किर्यानवेन लोक निती का किरियान वेन लोक निती का किरियान वेन तो किरियान वेन होगा आपके कारिय पाली का द्वारा कारिय पाली का द्वारा और कार्य पालिका में विशेश कर आपको याद रखना है नौकर साही द्वारा और नौकर साही के लिए जिम्मेदार रहता है आपके कार्मिक विभाग कार्मिक विभाग तो कोई भी योजना सरकार बना देती है लेकिन उसको लागू करने की जिम्मेदारी होती है आपके कार्य पालिका की कार्यपाली का स्वयम या अपने अधिनस्तों के माध्यम से उस योजना को लागू करती है और लागू के अंदर सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी होती है आपके नोकरसा की यहनी सरकारी करमचारियों की तो इसमें भी आपको याद रखना है कि नोकरसाई द्वारा इनका किरियानवन किया जाता है और विबाग का नाम पूछले तो किस विबाग द्वारा इसका किरियानवन किया जाता है कार्मिक विबाग द्वारा तो यह हो गई आपके लोकनीती के चरण और लोकनीती का किरियान में तो यहां से प्रसंद ध्यान रखना है किरियान में किसके द्वारा किया जाता है कार्यपाली का द्वारा ठीक है तो यह हो गया आपके लोकनीती के चरण इसके बाद में आगे तो लोकनीती की विशेष्थाओं की बात करें तो इसके अंदर आपको थोड़ी सी बाते ध्यान रखनी है पहली विशेष्था है इसके अंदर लोकनीती सरकार के उद्देशियों एवं भविश्ये की योजनाओ का योजनाओ का प्रति बिम्ब होती है या योजनाओ को प्रति बिम्बित करती है प्रति बिम्बित करती है यानि सरकार क्या योजना बना रही है उसका उद्देश्य क्या है और भविश्य में क्या योजना है उसका प्रतिभिम आपको लोक नीती के अंदर मिलेगा तो ये सरकार के उद्देश्य हों भविश्य की योजनाओं को प्रतिभिम बीत करती है पिर आपको याद रखना है लोक नीती सरकार के लिए मारक दर्शक का कारिय करती है मारक दर्शक का कारिय करती है यहीं लोक नीती बढ़ने के बाद में उसका किर्यानवन कैसे किया जाता है उसका सारा उल्लेक आपके लोक नीती में मिलता है तो यह इसकी दूसरी विशेशता हो जाती है पिर है लोक नीती कानून एवं सविधान पर आधारित होती है कानून एवं सविधान पर आधारित होती है तो यहाँ पर आपको याद रखना है लोक नीती आपके जो भारत के अंदर कानून चल रहे है या सविधान के अंदर जो प्रावदान दे रखा उसके अनुसार नई नई योजनाय बनती है तो यह इसकी तीसरी विशेशता हो जाती है लोक नीती कानून और सविधान पर आधारित होती है फिर आपको याद रखना है लोक नीती सतत एवं क्रमबद गतिविधी होती है यनि लोक नीती के अंदर उसको कैसे लागू किया जाए एक निश्चित करम में होती है सतत एवं क्रमबद तरीके से चलती है ये भी लोक नीती की विशेशता होती है फिर लोक नीती समस्या समधान विधी पर आधारित होती है लोक नीती समस्या समाधान विधी पर आधारित होती है और लोक नीती आपके लोक नीती प्रबंदन पर बल देती है प्रबंदन पर बल देती है यनि नीतियों को लागू कैसे किया जाए उसका एक उचित प्रबंदन होना चाहिए तो ये लोक नीती की आपके कुछ महन विशेशता है इनको थोड़ा सा याद रखना है विशेशता हो में कई पूछा भी जाए लोक नीती में फिर लोक नीती सरकार के लिए एक मारक दर्स्तक का कारिय करती है तथा लोक नीती हमेशा कानून और सविदान पर आदारित बनती है जनता के कल्यान के लिए ही बनती है फिर आपके लोक नीती सतत आयों क्रमबद गति विदी पर आधारित होती है एक निश्चित करम में चलती है फिर समस्या समधान विदी पर भी आधारित होती है और ये प्रबंधन पर भी बल देती है तो ये लोक नीती की आपके विसेशताई हो जाती है इनको आपको ध्यान रखना फिर बढ़ते आगे इसके बाद में लेते हैं लोग नीती के परकार लोग नीती के परकार तो लोग नीती के परकार में आपको इनके नाम याद रखने है तो पहले है आपके तात्विक या सारगर्वित लोग नीती तात्विक या सारगर्वित लोग नीती तो इसमें आपके जो सारगर्वित लोग नीती यहनी सार्व भोमिक यहनी सब के लिए सार्व भोमिक विकास एतू सार्व भोमिक विकास एतू बनाई गई लोक निति यहनी ऐसी लोक निति जिसमें सभी का कल्यानों तो उसको अपन कैसी लोक निति कहेंगे तात्विक या सार घर्वित लोक निति फिर आपके दूसरी है नियामक या नियंत्रनात्मक नियामक या नियंत्रनात्मक लोक निति ये लोकनिती आपके व्यापार वानी जी सेतर में बनाई जाती है जैसे कोई सरकार किसी देश के साथ व्यापार करती है आयात निरियात करती है तो वहाँ पर अपने देश के हितों को ध्यान में रखते हुए उचित टैक्स वगरा लगाया जाता है जिससे कि यहां की अर्द वेवस्ता परभावित नहीं हो जो इस्थानिय माल है उसकी गुनोता या उसके मुल्यों में अंतर नहीं आए इस बात का ध्यान रखती है तो बार से कोई वस्तु मंगई जाती आयात किया जाता है उसपर ऐसे टेक्स लगाये जाते हैं ऐसे नियंतरन लगाये जाते हैं जिससे कि मुल्यों में जादा अंतर नहीं आए तो यहां पर आपको याद रखना है नियामक या नियंतरना आत्मक लोक निति है यह व्यापार यह अयात निदियात आयात निर्यात तथा वियापार सुरक्सा हेतु बनाई जाती है वियापार सुरक्सा हेतु यानि वियापारी कारियों के लिए जो लोक निती अपनाई जाती है उसे अपन नियामक या नियंत्रनात्मक लोक निती का परकार कहते हैं यानि उनके अंदर कुछ नियंत्रन लगाए होते हैं फिर है आपके तीसरे वित्रनात्मक लोकनिती तीसरा परकार है आपके वित्रनात्मक लोकनिती तो इसके अंदर आपके जो सारजनिक रूप से पिछले वर्गों के लिए जो आपके गेंग वगरा या चावल वगरा दिये जाते हैं या खादी सुरक्सा के लिए जो योजनाय चला जाती है वो सामाजिक वर्गों को वरग विसेश को वित्रन की जाती है शुक सुविदाय दी जाती है या सुविदाय दी जाती है तो इस परकार की लोक नीती आपके किस परकार में आएगी वितरन आत्मक लोक नीती जैसे अपन इसके अंदर कह सकता है सारजनिक वितरन पर्णाली वाली योजनाई सारजनिक वितरन वाली जो योजनाई है आपके वो किस परकार की लोक नीती के तेट आती है तो वितरन आत्मक लोक नीती इसके बाद में आगे बात करेपन तो चोती लोक निती का प्रकार है आपके पुर्णर वित्रनात्मक पुर्णर वित्रनात्मक लोक निती तो इसके अंदर आपके भूमी सुदार से संबंदित बाते होती है यहनी कोई भूमी है सरकार ग्रेंड कर लेती है और फिर सरकार पिछले लोकों को वित्रित करती है तो यह लोक निती आपके भूमी सुदार के अंदर काम में ली जाती है तो भूमी सुदार संबंदी भूमी सुधार सम्मंदी लोक नीती आपके किस में आएगी पुनर वित्रनात्मक लोक नीती में फिर आपके पांचवा परकार है विसम विसम लोक नीती विसम लोक नीती विसम लोक नीती के अंदर आपके जो कुछ सेत्र विसेस है जो सेत्र पिछड़े वह हैं तो उस सेत्रों के विकास के लिए जो लोक नीती की परकिरी अपनाई जाती है वो लोक नीती आपके विसम लोक नीती कहलाती है तो यहाँ पर आपको याद रखना है विसेश सेत्रों है तू विसेश सेत्रों है तू बनाई गई लोक नीती आपके किस लोक नीती के परकार में आएगी विश्म लोक नीती तो इन पांच परकार की लोक नीतियों को आपके ध्यान में रखना है कि लोक नीती का परकार कौन कौन से हैं तो पांचों के थोड़े नाम आपको याद रखना है तो पहली लोक निती का परकार हो जाएगा आपके तात्विक या सारगर्वित लोग निती ये सभी के विकास के लिए बनाई जाती है सारोगोमिक विकास के लिए जो लोक निती बनाई जाती है वो इसके अंदर आपके आती है फिर नियामक या नियंतनात्मक लोक नीती को आपके वियापारवानी जे सेतर में अपनाया जाता है आयात निर्यात वाले उसके अंदर ज्यादा काम में ली जाती है फिर वित्रनात्मक लोक नीती आपके सारजनिक वित्रन परनाली की जो योजनाय चल रही है वो इसी लोक नीती पर आधारित होती है फिर इसके बाद में है पुनर वित्रनान मक्त, वित्रनात मक्त तो ये आपके भूमी सुधार संबंदी लोक नीती के अंदर आती है और अंति में आपके विसम लोक नीती तो विसम लोक नीती जो विसेश पिछड़े सेत्र हैं, उनके विकास के लिए जो योजनाई बनाई जाती है, नीतिया बनाई जाती है, उन नीतियों को अपन विशम लोक नीति कहते हैं, तो यह हो गए आपके लोक नीति के प्रकार, अब इसके बाद में आपको याद रखना है, लोक नीति के निर्मान है राष्ट्रिय संस्ता है लोक नीती निर्मान है तू राष्ट्य संस्ता है यहनी लोक नीती का राष्ट्रिय स्तर पर निर्मान कौन करता है तो इनके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है तो यहां पर आपके आएगा नमबर एक पर नीती आयोग कौन सी संस्ता आएगी आपके नीती आयोग तो नीती आयोग आपके राष्टी इस्तर पर भारत के विकास के लिए नवीन योजना ये बनाते हैं पहले आपके इसकी इस्तान पर योजना आयोग था जो पंच वर्षी योजना बनाता था अब उसको समत करके उसके इस्तान पर नीति आयोग का गटन कर दिया है तो ये नीति आयोग की आपके सरकार के अंदर नीतिय मनाने का काम करती है इसलिए ये लोक नीति निर्मान की आपके राष्ट्य संस्ता है फिर आपको दूसरे नमबर पर पढ़ना है आपको राष्ट्रिये विकास परिशद, राष्ट्रिये विकास परिशद, नेशनल डवलोप्मेंट काउंसिल और यह हो जाएगा आपके नीती आई होगी, नेशनल इंस्टिटीट और ट्रांस्फर्मिंग इंडिया तो यह दोनो आपके लोक नीती निरमाण हितु, राष्ट्रिये विकास परिशद, आजाएगा, अब आपके लोक नीती का ये टोपिक पूर्ण हो जाता है लेकिन नीती आयोग भी इसी लोक नीती का ये एक पार्ट है तो इस लोक नीती को या नीती आयोग को अगले पार्ट में पढ़ेंगे लेकिन प्रसना आपको या तो नीती आयोग मैंसे मिलेगा या लोक नीती मैंसे आपको प्रस्न मिल सकता है तो इन बातों को थोड़ा ध्यान से याद रखना है इसके बाद में अपन नीति आयोग एक अलग से पूरे टोपिक में पढ़ लेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा टोपिक है तो इसको भी अलग वीडियो में अपन देख लेंगे इन से पहले जो आपने लोग नीति के बारे में पढ़ा उनको ध्यान रखना है और नीति आयोग भी इसी का पार्ट है तो प्रस्न इन में से भी आपको मिल सकता है तो दोनों बात का ध्यान रखना है धन्यवाद